Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं।
मुरादनगर के जो हमारे साथी हैं, अभी अभी कह रहे थे कि हम पचास साठ लोग हैं और हमने चंदा नहीं दिया। तो चंदा नहीं देने पर जहां जयंती है उस जयंती में उन्होंने कह दिया, जो जयंती का कार्यक्रम लगा रहे हैं, कि आपके पास परमिशन नहीं है। स्पष्ट रूप से मतलब वो ये कह रहे हैं कि आप जयंती में नहीं आ सकते क्योंकि आपके पास परमिशन नहीं है, और अगर आपने चंदा दे दिया तो आप जो हम जयंती का कार्यक्रम लगा रहे हैं उसमें आ सकते हैं, फिर परमिशन है। पैसा देंगे तो परमिशन है, पैसा नहीं देंगे तो अपनी परमिशन लेके आओ। कुछ दिन पहले अभी एक महिला मिली थी, वो कह रही थी, बुलंदशहर के पास की थी, अरे ये तो वाकई जयंती है, हम ना जा रहे। मतलब वो ये कहना चाहती थी कि ये जो जयंती है ये कोई बाबा साहब की जयंती कोई और मना रहा है और हम इसमें नहीं जाएंगे। कहने का मतलब ये है कि जो जयंतियां हैं वो अलग-अलग किस्म की और अलग-अलग लोगों की हैं। किसी की जयंती है वो उसका मालिक है, किसी को बुलाए या ना बुलाए, कोई अगर बिना बुलाए चला गया तो वो उसकी इज्जत भी उतार सकता है। सरकारी कर्मचारियों की अलग जयंती होती है, उसमें सरकारी कर्मचारी आते हैं, अपने दफ्तरों में मनाते हैं। सरकारी कर्मचारियों के अलावा उसमें ज्यादातर और कोई लोग देखे नहीं जाते। वो सरकारी कर्मचारियों की जयंती है जो चौदह अप्रैल या उसके बाद के संडे में लगती है। अलग-अलग जो Ambedkar भवन है या जो बुद्ध विहार हैं, उनके अंदर जयंतियां लगती हैं, वो बुद्ध विहारों की जयंती होती है या Ambedkar भवन की जयंती होती है। कुछ मोहल्लों में लगाई जाती हैं, वो मोहल्लों की जयंती होती है। कुछ जयंतियां राजनीतिक पार्टियां लगाती हैं, अलग-अलग कार्यक्रम लगाती हैं, वो राजनीतिक पार्टियों की होती है। जो बाबा साहब Ambedkar के विरोधी राजनीतिक विचार वाली पार्टियां हैं वो भी बाबा साहब की जयंती मनाती हैं, और जो उनके बोर्ड लगा के, उनका फोटो लगा के उनके विचारों की हैं, वो भी कभी जयंतियां लगाते हैं, कभी नहीं लगाते हैं। उनके लोग इधर उधर जाते हैं। जो लड़कों के दलबल हैं, पैंथर पार्टी, सेना, आर्मी है, उनका पता नहीं चलता कि वो जयंती लगाते हैं या नहीं लगाते हैं।
जो छोटी मोटी संस्थाएँ लोगों ने बना रखी हैं सामाजिक, कहीं कोई पुस्तकालय है, कहीं कोई वाचनालय है, कहीं कोई वेलफेयर का है, वो लोग भी जयंती लगाते हैं। उस दिन लोग भावना में ज़्यादा, इमोशनल ज़्यादा होते हैं तो ज़्यादा जयंती लगाते हैं। कुछ लोग फेरी टाइप में जयंती लगाते हैं जो सड़कों पर घूमते घामते हैं। यानी हर व्यक्ति अपनी अपनी जयंती लगाता है। इस जयंती में बाबा साहब की जयंती कहाँ है, ये ढूंढना बड़ा मुश्किल है। बाबा साहब की जयंती कहीं नहीं मिलती, पर लोगों के संगठनों की, लोगों के समुदाय की, लोगों की संस्था की, लोगों के मालिकाना हक की, लोगों की प्रॉपर्टी की, लोगों की दबंगाई की, लोगों की अधिकारों की जयंतियाँ खूब मिलती हैं। ये फेस्टिवल अभी तक ऐसा फेस्टिवल नहीं बन पाया है जैसे पुराने समय से दीपावली या दशहरा का या ईद का या क्रिसमस का फेस्टिवल होता है। यानी आपको ईद का, दिवाली का, दशहरे का जो फेस्टिवल है या क्रिसमस का फेस्टिवल है, वो फेस्टिवल किसी के मालिकाना हक में नहीं होता। उसकी डेट फिक्स होती है, बस डेट बता दी और लोग उसकी तैयारियाँ करते हैं, अपने घरों में खूब मनाते हैं। सार्वजनिक स्थानों पर जहाँ जाना होता है तो कोई ये नहीं कह सकता कि जो क्रिसमस है ये फलाने चर्च का है या फलाने चर्च का है। चर्च अलग अलग तरह के हो सकते हैं, बप्तिस्ट हो सकते हैं, कैथोलिक हो सकते हैं, और भी कई तरह के चर्च हैं, पर कोई भी चर्च ये नहीं कहता कि ये मेरी मेरी क्रिसमस है या मेरा फेस्टिवल है। वैसे ही ईद जब मनती है तो ईद पे कोई शिया हो सकता है, कोई सुन्नी हो सकता है, उनके बासठ फिरके हैं, टुकड़े हैं, पर कोई सा टुकड़ा ये नहीं कहता कि ये मेरी ईद है, मेरे कब्जे की है, मेरी कंपनी की है, या मैं ईद मना रहा हूँ। ईद है तो ईद है। दशहरा लोग मनाते हैं, दिवाली मनाते हैं, होली मनाते हैं, कोई ये नहीं कहता ये मेरे समुदाय की है या मेरी कंपनी की है या मैं इसका मालिक हूँ या इसमें कोई नहीं आना या नहीं जाना। लोग खुशामद कर करके बुलाते हैं। गुरु पर्व होता है सिखों का, कोई सिख ये नहीं कहता कि ये मेरे गुरुद्वारे का। गुरुद्वारे अलग अलग तरह के हैं, उनमें झगड़े हो सकते हैं, उनमें मतभेद हो सकते हैं, मगर गुरु पर्व पे कोई ये नहीं कहता कि ये गुरु पर्व मेरे गुरुद्वारे का है या मेरा है। सत्तर साल में ये भावना नहीं आई। और जोश आप देखोगे तो कमर तोड़ जोश है। लड़के जो नागिन डांस करते हैं, नाग और सांप जो उनको फेल कर देते हैं। अगर सांप आ जाए वहाँ नाचने के लिए और हमारे लड़के वहाँ नाचने के लिए आ जाए तो सांप पानी मांग जाएगा, कहेगा ऐसा नागिन डांस तो, ऐसा सांप का डांस तो जिंदगी में देखा नहीं मैंने। ऐसे कमर तोड़ डांस होते हैं, पर भावना नहीं आई।
जयंती मनाते हैं तो जयंती का मतलब होता है जीतता है, यानी जीतते हैं। तो इस खुशी में मनाते हैं कि जीतते हैं तो खुशी मनाते हैं, तो उसको जयंती बोलते हैं। बाबा साहब Ambedkar की जयंती यानी बाबा साहब Ambedkar जीतते हैं, जीत कर आए, अधिकार लेके आए, जो अधिकार जितने ला सकते थे उतने लाए, पूरी जिंदगी लगाई, तो जयंती मनाते हैं जीतने की। पर जो अधिकार लाए वो सारे अधिकार तो चले गए, तो हार गए। तो अब ये जयंती ना होके हरंती हो गया, हर लिए सारे अधिकार तो हरंती हो गया। तो बेसिकली असली नाम इसका है डॉक्टर Ambedkar हरंती। अब ये जयंती नहीं है। जो अधिकार लेके आए, कोई बता दे यहां कौन सा अधिकार सत्तर सालों में इन जयंती मनाने वालों ने बचाया है। हर व्यक्ति किसी का भी भाषण उठा लीजिए, रट्टा मार रखा है, बाबा साहब ने ये कहा, बाबा साहब ने वो कहा, बाबा साहब ने ये कहा, कुछ सुनकर कुछ पढ़कर। पर अधिकार बाबा साहब लाए और हम नहीं बचा पाए, इसको कोई कहता भी नहीं। आंखें चुरा जा सकते हैं। सरकारी कर्मचारियों के फोटो लगा लगा के बाबा साहब के इतने उन्होंने झंडे गाड़ दिए, उनके सरकारी डिपार्टमेंट ही बिक गए, वो हार गए। वहां Ambedkar हरंती हो गया। जो हमें एजुकेशन फ्री में मिलती थी, जो जयंती थी हमारी कि Ambedkar की जो शिक्षा लेके आए थे, जो हमें फ्री में मिलनी चाहिए थी, जो मिलती थी, वो कॉलेज बंद हो गए, वो महंगे हो गए, उनकी शिक्षा करोड़ों में हो गई, लाखों रुपए में हो गई। वहां जयंती की जगह हरंती हो गया, कोई नहीं बोला, बस जयंती मनानी है। जो वो सेपरेट इलेक्ट्रॉल का अधिकार लेके आए थे उसके लिए किसी ने बात ही नहीं की, वो तो पहले दिन से ही हरंती है, मगर उसकी भी जयंती मना रहे। जितने अधिकार संविधान में थे उनकी स्थिति पूरी खराब हो गई, वो टूट गए फूट गए और स्थिति ऐसी आ गई कि बस अब मरे, आज मरे और कल मरे, और फिर भी इकट्ठे होने की कोई बात नहीं करता, सोचता भी नहीं। जयंती मनाकर काम पूरा हो गया, खूब नाचे, खूब गाए, खूब पैसा खर्च किया, खूब झंडा उठाया और हो गई जयंती। और हमसे बड़ा कोई अम्बेडकरवादी हो तो आ जाए मैदान में, तो कंपटीशन होगा, तेरा कार्यक्रम जयंती का बड़ा या मेरा कार्यक्रम जयंती का बड़ा। कंपटीशन इस बात में नहीं होगा कि तू ज्यादा अधिकार बचाएगा या मैं ज्यादा बचाऊंगा, या हम दोनों मिलकर ज्यादा बचाएंगे, या हम मिलकर सारे बचाएंगे। तो जयंती को इंटरनेशनल पर्व की तो बात छोड़िए, राष्ट्रीय पर्व में भी नहीं बदल पाए।
ये फेलियर है जयंती का। जयंती अब तक महोत्सव में बदल जाती, घर घर में आती और हर व्यक्ति कहता हमारी जयंती, और हर व्यक्ति कहता है मेरी जयंती। हमारी नहीं हो पाई, मेरी से हमारी नहीं हो पाई। इस फेलियर को आंख से आंख मिला के बात करने के लिए भी कोई तैयार नहीं है। कड़वी बात है, कैसे कहें, फेलियर तो है, कोई कहे कि फेल नहीं हुए तो मैदान में आ जाए। और ये भी कहने को तैयार नहीं है कि इसके फेल करने के लिए हम जिम्मेदार हैं। अभी हमारे एक साथी कह रहे थे, नहीं डोनेशन तो दे देना चाहिए, पैसा तो दे देना चाहिए, पैसा तो, क्योंकि पैसा देना, पैसा दे दिया हमने, बाबा साहब का जन्मदिन है, हम तो भावना में बहे हैं, तो इस बात को नहीं देखना तो पैसा दे के जयंती हो रही है या हरंती हो रही है। लोग कहेंगे अरे तुम बड़े कंजूस हो, बाबा साहब की जन्मदिन है, भावना में बहता ना आदमी, तुमने पैसा नहीं दिया, तुम बाबा साहब के अनुयायी नहीं हो। पैसा देने से अगर बाबा साहब का अनुयायी सिद्ध होता तो ये जितने लोग अब तक पैसा दे के आए हैं ये सारे सिद्ध हो गए होते, फिर फेलियर नहीं होता। पैसा लेना या पैसा देना इस बात की गारंटी नहीं है कि आपके अधिकार बचेंगे या आपके अधिकार जो आए हैं वो सुरक्षित रहेंगे, ऐसा नहीं है। पैसे से वो काम नहीं हो सकता जो लोगों के इकट्ठे होने से हो सकता है। लोगों को इकट्ठा करने के लिए पैसा चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है, मगर बहुत थोड़ा सा। कटके सर ने कल बताया था, जो साढ़े छह सौ लोग नागपुर के अंदर जुड़े तो वहां एक क्वेश्चन आया। क्वेश्चन आना स्वाभाविक था कि जब हम ये कहते हैं कि समण संघ पैसा लेता नहीं देता नहीं, तो इतना बड़ा कार्यक्रम हुआ है, उसमें कुछ पैसा लगा होगा, तो पैसा कहां से आया? तो लोग अधूरी बात सुनते हैं क्योंकि वो पूरी बात अपने कान में डालते नहीं। तो हम ये भी तो कहते हैं कि हर एक व्यक्ति को अपना खर्चा खुद देना होता है, या कोई किसी का खर्चा नहीं करता। तो नागपुर में जो ढाई सौ लोग पूरे देश से आए, उन्होंने एक एक पैसा अपना दिया, वहां हिस्सा लेने का भी दिया जो कार्यक्रम था, हॉल में बुकिंग का भी दिया, अपने रहने का भी दिया, और खाने का भी दिया, और जो वो बस में आए गए उसका भी दिया। इसके अलावा जो नागपुर से आसपास से लोग आए, महाराष्ट्र से पूरे से लोग आए, उन्होंने डेढ़ सौ रुपया दिया। तो वो सारे पैसे से व्यवस्था हुई। अब तक जितने कार्यक्रम लगते हैं वो सेल्फ फाइनेंसिंग पे हैं, बंदे को खुद ही पैसा खर्च करना पड़ेगा। तो बोल देते हैं अपना खर्चा खुद करना पड़ेगा, जेब में पैसा रख के लाना। किसी के पास पैसे नहीं है और कोई दूसरा मदद करना चाहे कर दे, भाई भाई की मदद करे, अच्छी बात है, कौन मना करता है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
तो पैसे की ज़रूरत कितनी पड़ी? ना तो चंदा काटने की ज़रूरत पड़ी, ना पर्ची काटने की ज़रूरत पड़ी। और भावना पूरा लोगों को जोड़ने की और जुड़ने की और इकट्ठा करने की, ताकि जुड़े, आपस में बात करें। और यहाँ से और पूरे देश से और विदेश से भी लोग आए नागपुर के लोगों से मिलने के लिए। और नागपुर के लोग सारे नहीं आए, बहुत सारे लोगों को फोन किए थे, बहुत सारे नेताओं को फोन किए जो जो सोशल संगठन चलाते हैं, सामाजिक संगठन चलाते हैं, सामाजिक जोड़ने और जोड़ने का संगठन चलाते हैं। उनके भाषण में अगर आप जाओगे तो भाषण सुन के ये कहोगे कि इससे बड़ा तो कोई जोड़ू नहीं। अरे ये समण संघ वाले क्या जोड़ू भाषण देंगे जोड़ने का? ये जोड़ू भाषण तो नागपुर वाले जो ये संगठन चलाते हैं, कई संगठन है जिनको फोन किया, कईयों को किया, आए नहीं, क्योंकि वो ये एक शर्त है कि हम जोड़ेंगे, हमारे साथ आओ। ये संगठनों की दिक्कत है। इतने सारे लोग मिलने गए, पैसा खर्च करके गए, इतना टाइम लगाया, मिलने गए तो आना चाहिए था। अपना विचार रखते, क्या विचार है क्या नहीं है, इधर का विचार रखते, विचार से विचार मिलता, जो अच्छा विचार है वो लोग चुन लेते। तो डर गए, तो घबरा गए, तो अहम आ गया, तो ईगो आ गया। किसी की नेचुरल प्रॉब्लम भी हो सकती है, मगर मानी नहीं जा सकती, क्योंकि किसी का फोन इस बात के लिए लौट के नहीं आया कि हम इस कारण से नहीं आ पाए या हम आना चाहते थे। कुछ लोग अच्छे थे जो आए, ऐसा नहीं है कि उसमें लायक लोग नहीं थे, सारे ही नालायक हैं ऐसा नहीं है, जो लायक थे वो आए और कुछ घोषणा करके भी गए कि संघ वो चीज है जिसके साथ में हमें जुड़ना चाहिए और मौजूदा स्थिति में संघ ही हमको उबार सकता है और बचा सकता है, और संघ का कंसेप्ट तो हमारा कंसेप्ट है। इस बात को एक्सेप्ट करके गए तो बता के गए, तो जो लोग नहीं आए उनका कोई मैसेज भी नहीं आया। तो कल जो कंसेप्ट दिया तो उसमें उनको कहा कि जो नहीं आए वो नालायक लोग हैं। नालायक का मतलब कोई भारी नहीं होता, नालायक का मतलब होता है अनेबल, डिसेबल, हैंडीकैप्ड, यानी जो एबल ना हो उसको बोलते हैं नालायक, यानी जो लायक ना हो। तो कई लोगों ने फोन करके कहा कि आपने बिल्कुल सही कहा। कमेंट्स आए उस वीडियो पे, अधिकतर कमेंट्स बड़े पॉजिटिव हैं। लोगों ने कहा ठीक कहा, इनको ऐसे ही झकझोरना चाहिए। एक दो जो कच्चे साथी हैं उन्होंने कहा कि आपने हमें गाली दे दी, हमको ऐसा कह दिया। भाई गाली नहीं दी है, आप ये सिद्ध कर दो कि आप लायक हैं, हम दोनों हाथ जोड़ के आपसे माफी मांग लेंगे कि हमसे गलती हो गई, आप तो लायक थे, हमने गलती से आपको नालायक लिख दिया। आप करो ना, आप इस बात को सिद्ध करो कि आप लायक हो और बाबा साहब की लायक औलाद हो। आज तारीख पांच है और चौदह तारीख में उन्नीस दिन है, नौ दिन है, आठ दिन पूरे पक्के हैं आपके पास में।
हर जो शहर है, एक शहर एक Ambedkar और एक जयंती होनी चाहिए और विचार होना चाहिए। तो सिद्ध करो कि आप लायक हो, सिद्ध करो कि आप अपने बाबा का, अपने पिता का, अपने मसीहा का, अपने विश्व रत्न का, सारे बच्चे मिलके एक ही केक काटते हो। सिद्ध करो इस बात को कि आप सब उनकी लायक औलाद हो। उन्होंने कहा था कि मेरे बच्चों इकट्ठे रहना, ऑर्गेनाइज रहना, सिद्ध करो इस बात को। हम दोनों हाथों से जोड़ के दंडवत प्रणाम करके माफी मांगेंगे आपसे, कहेंगे कि हमसे गलती हो गई, आप लायक थे, हमने गलती से वीडियो में नालायक शब्द इस्तेमाल कर दिया, हमको गलत साबित करो। और अगर हमको गलत साबित नहीं करते हो तो इस बात के लिए तैयार रहो कि आप लायक नहीं हो, आप डॉक्टर Ambedkar की लायक संतान नहीं हो। तो आप लायक नहीं हो तो फिर नालायक हो, तो इसके लिए तैयार रहो आप। दोनों में से एक बात तो होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि आप काम भी ना करो बाबा साहब का और ला, लायक होने के तमगे लेते रहो, आप शील्ड लेते रहो, आप टोपियां पहनते रहो, आप गमछे पहनते रहो, आप फोटो खिंचवाते रहो, आप अपने आप को डॉक्टर Ambedkar का अनुयायी घोषित करते रहो और डॉक्टर Ambedkar के अधिकार भी जाते रहे। पानी गले तक आ गया है, हमारे बच्चे मरने वाले हैं, हम मरने वाले हैं। हमारे बच्चे हमसे कहेंगे कि समय था और संविधान था, आप जैसे लोग कम से कम कहते तो सही, हम तो कर भी रहे हैं, खाली कह नहीं रहे हैं। अगर हम जगह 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 जा रहे हैं, ये जो समण संघ है, इस समण संघ को सत्तर साल पहले बनना चाहिए था, बाबा साहब के जाने के बाद इस पर काम होना चाहिए था। अगर आपको संघ समझ में नहीं आया, आया तो हमको भी नहीं समझ में, हम तो संगठनों को इकट्ठा कर रहे थे, हम तो सच बोलते हैं क्योंकि हम नेता तो है नहीं, मगर संगठनों को इकट्ठे करते करते हमें ये समझ में आ गया कि संगठन इकट्ठे नहीं होते भाई, क्योंकि चंदे का धंधा चल रहा है। ये चंदे का धंधा सबसे आड़े आ रहा है, बड़ी मोटी कमाई है, लोगों ने कॉर्पोरेट सेक्टर की तरह 40-60% का रेशो कर दिया है और कोर्ट केस के नाम पे और सभ्यता बचाने के नाम पे पंद्रह पंद्रह हजार रुपए हर एक घर से इकट्ठे किए, किए जाते हैं। करोड़ों रुपया लोगों ने इकट्ठा कर लिया, उनके अकाउंट में करोड़ों रुपया है और मूवमेंट जीरो है। तो चंदे में लगे लोग, लोग मूवमेंट में नहीं लगे। इसलिए कहा कि पैसे की जरूरत नहीं है इकट्ठा करने के लिए, क्योंकि पहले भी कभी पैसा इकट्ठा किया ही नहीं और पैसा इकट्ठा करने की पहले कभी जरूरत पड़ी भी नहीं। जीने के लिए चार रोटी चाहिए तो पहले अपने कपड़े में बांध के, अंगोछे में बांध के रोटी लेके चला करते थे, प्याज के साथ में, अचार के साथ में। वही तो नियम अप्लाई किया है, सब्जी भी मना कर दिया है, एक दिन सब्जी ना खाएंगे तो क्या हो जाएगा, तो रोटी लेके आओ, पराठे लेके आओ, अचार के साथ लेके आओ, अपने लिए, अपने लिए जितनी खानी है वो लेके आओ, दो अपने साथी के लिए लेके आओ, और आपके गर्मी है तो बोल दिया पानी भी साथ लेके आओ, किसी के पानी का इंतजार मत करो, अपनी पानी की बोतल अपने साथ रखो और दो बिस्कुट के पैकेट भी साथ रखो गर्मी में, क्योंकि खाना खराब हो जाए तो बिस्कुट खाओ। स्वावलंबी बनना है, किसी भी हालत में किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है, बिल्कुल नहीं रहना है।
जिनका मूवमेंट, जिनका आंदोलन किसी के ऊपर डिपेंड रहता है, वो अपनी बैसाखी लेके कभी भी भाग जाता है और आंदोलन गिर जाता है। इसलिए अपने लठ और अपनी बैसाखी अपने साथ रखो। अपने लठ और अपनी बैसाखी साथ होंगे तो आपका आंदोलन कभी गिरेगा ही नहीं, क्योंकि आपके साथ तो अपनी है, कौन लेके भागेगा। इसलिए कहा, कुछ लोगों को ये बात चुभे तो सही, कुछ लोगों को ये बात समझ में आए तो सही कि आंदोलन कहाँ पहुँच गया है। कुछ जगह तो सही, एक शहर, एक जयंती, एक Ambedkar, तो फिर इतने सारे अलग अलग केक क्यों? तो इतनी सारी अलग अलग किसको दिखाते हो कि हम टुकड़ों में कटे हुए हैं? घर घर में खूब मनाओ, अपने घर में दिवाली की तरह मोमबत्ती जलाओ, लड़ी जलाओ, मिठाइयाँ बांटो, नए कपड़े पहनो, जिनके पास नए कपड़े नहीं है वो धुल के प्रेस करके पहनो, नहाओ, छुट्टी लो उस दिन। बाबा साहब का जन्मदिन है, मनाना चाहिए, अधिकार चले गए फिर भी मनाना चाहिए, क्योंकि ऊर्जा मिलती है, एनर्जी मिलती है। और पैसे की तो आवश्यकता नहीं है ना। हमको किसको दिखाना है कि हमने इतना टेंट, इतना बाजा, इतना सब डिस्को और डीजे हमने किया, सड़क पे हम क्या बोलते हैं उल्टा पलट करके ना नागिन डांस कर रहे हैं, उससे क्या मिलने वाला है? कौन सी उससे चीज मिलने वाली है? वो डांस शादी ब्याह में खूब कर सकते हो आप, कोई समस्या नहीं है, पर एक दिन सब इकट्ठे हो जाएँ तो डांस अपने आप होता है। जहाँ लोग इकट्ठे हो जाए वहाँ नाच लो। इसलिए हर शहर से ये अपील की गई, बहुत पहले से की गई कि एक शहर, एक जयंती और एक Ambedkar, इस फार्मूले को जीवन भर करना है। और आगे बुद्ध पूर्णिमा आ रही है, तो एक बुद्ध, एक पूर्णिमा और एक शहर, कोई सा बुद्ध विहार चुनो, कोई सा मैदान चुनो, सब साथ में आओ, जाओ अपने अपने बुद्ध विहार में, एक दिन पहले चले जाओ, एक दिन बाद चले जाओ, मगर बुद्ध पूर्णिमा वाले दिन तो सफेद कपड़े पहन के लाइन बना के, panchseela का झंडा बना के एक फेरी तो निकाल दो शहर में, पता तो चले कि कितने सारे बुद्ध के अनुयायी पहले थे और कितने सारे अब हैं, तो खून बढ़ेगा सबका। वहाँ भी अगर अलग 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 बुद्ध विहार में बैठोगे, रोज तो बैठते हो अलग अलग, तो एक दिन साथ बैठ जाओ, तो कौन मना करता है? ये प्रस्ताव समण संघ के प्रस्ताव हैं, इन प्रस्तावों को कोई चैलेंज तो करे, कोई कहे तो सही कि ये प्रस्ताव गलत है। क्या इकट्ठा होना गलत है? क्या एक साथ आना गलत है? साथ नहीं आओगे तो गलत है। इसलिए जो शब्द, कठोर शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं, वो कठोर शब्द हमारे नहीं है, वो जो हमारे दाएँ बाएँ बैठे हुए महापुरुष हैं उनके हैं। बुद्ध क्या कहते थे? मोघ पुरुष है, मोघ पुरुष। उसको याद नहीं दिलाया जाता, पर मैं याद दिलाता हूँ आपको, मोघ पुरुष बोला करते थे, निकम्मा बोला करते थे, बिना काम का मोघ पुरुष बोला करते थे, बड़े कठोर शब्द इस्तेमाल करते थे और ऐसे कठोर नियम बनाए कि जो नियमों का पालन नहीं करता था, खास तौर से संघ घात करता था, संघ को तोड़ता था, अलग-अलग रहता था, पाराजिक का नियम निकाल के बाहर कर दिया। कितना कठोर नियम, देश निकाला, संघ निकाला बाहर, बिल्कुल। यहाँ तो कुछ भी नहीं कर रहे अभी, अभी तो संघ नियमों में देख रहा है, अभी से ही हालत खराब होने लगी है। और बाबा साहब तो छड़ी से पीटने की बात क्या करते थे, छड़ी से पीटने की बात क्या करते थे, जग में मशहूर है बाबा साहब। तो कठोरता तो होनी चाहिए, पर कटुता नहीं है।
नागपुर के लोगों से या कहीं के भी जो समण हैं, जितने भी है, कटुता नहीं है उनसे, हमारे भाई हैं, पर कहे तो सही, तो कठोरता से संघ ही कह सकता है। तो संघ का प्रस्ताव पारित हुआ कि सबको एक मनाना है, तो संघ का प्रस्ताव व्यक्ति का प्रस्ताव नहीं होता, संघ का प्रस्ताव संघ का प्रस्ताव होता है। चाहे भले ही अभी वो एक सौ पैंसठ शहरों में है, चाहे भले ही दस जो विदेशी जो कंट्री है उनके अंदर है, चाहे भले ही अभी वो अट्ठारह स्टेट में है, पर संघ फिर भी बहुत बड़ा है, क्योंकि हर व्यक्ति संघी है। एक सौ बीस करोड़ लोगों का संघ है। इसलिए जो संघाधिशेष है, जो संघ नियम पारित पारित करता है, वो संघ का आदेश बदल जाता है। तो संघ के आदेश तो अगर नहीं मानोगे तो कठोरता से आएंगे ही आएंगे, इसमें दिक्कत क्या है? और अगर आपको संघ की बात कड़वी लगती है तो लगनी चाहिए, तो इसको मीठा करने का एक उपाय है कि संघ की बात मानते हुए आपको एक शहर में एक जयंती, एक बाबा साहब और एक शहर होना चाहिए। यही तो फार्मूला है। और अभी आठ दिन है, आप जगह चुन लो अपने शहर में। एक साथी ने फोन करके कहा, नागपुर से फोन आया कि हमें बताओ करना क्या है। तो मैंने उनसे कहा करना वरना कुछ नहीं है, आप अकेले भी कुछ भी कर सकते हैं। आप एक अनाउंसमेंट कर दीजिए कि हम सारे के सारे दीक्षा भूमि पे इकट्ठे होंगे, सात बजे इकट्ठे होंगे, अपना खाना लेके आएंगे, अपनी दरी लेके आएंगे। कुछ साथी हो सकता है जो चंदे के धंधे में हो वो ना है, पर मैं यकीन दिलाता हूं कि अगर कोई साधारण व्यक्ति भी इसको अनाउंसमेंट कर देता है तो लोग, अच्छे लोग जरूर पहुंचेंगे। जिनको समझ है बाबा साहब के मूवमेंट की, वो रुकेंगे नहीं, वो आपकी बात अनाउंसमेंट तो करे, कोई कहे तो सही। तो उन्होंने कहा समण संघ का नाम लिख दें, समण संघ के नाम से अनाउंसमेंट करना चाहे करें, कोई दिक्कत नहीं है। पर कोई आपसे कहे कि हमारा संगठन, हमारा ये और समण संघ इसमें आगे आ रहा है या पीछे आ रहा है, तो समण संघ ना ऐतराज करता है ना कुछ। आप समण संघ का संघ के लिए कोई भी नाम इस्तेमाल करें अच्छे काम के लिए, अच्छी बात है, पर किसी को विरोध होता है और काम रुकता है तो ना करें, क्योंकि समण संघ अपने नाम का भूखा नहीं है। संघ तो इतना मजबूत और इतना पावरफुल है कि इसका नाम तो हर व्यक्ति के अंदर पहले से ही मौजूद है, सिर्फ उसे याद करना है। कोई बताए कि जो समण है क्या वो संगी नहीं है, तो अगर यहाँ तीन सौ, दो सौ तेईस लोग बैठे हुए हैं तो उनमें से एक भी ये नहीं कहेगा कि अगर हम समण हैं तो हमारा संघ नहीं है। हम समण हैं तो हमारा संघ है। हम तो बहुत पहले से कहते आ रहे हैं संघं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि। हम समण हैं, हम पूरा नहीं बोलते कि समण संघं शरणं गच्छामि, हम खाली संघं शरणं गच्छामि, पहले संघ ही चलता था, अभी तो समण लगाते हैं। तो इसलिए कोई इस्तेमाल करना चाहे करे, संघ का तो ये आदेश पहले से ही है, पर देर ना करे, इसकी पोस्ट बनाए, इसकी वीडियो बनाए और कहे। मान लो जैसे लखनऊ है, लखनऊ में कहीं जहाँ ज़्यादा लोग इकट्ठे होते हैं वहाँ मनाए। अच्छा, अगर कहीं कोई जगह नहीं है तो बाबा साहब का कोई ना कोई बड़ा स्टैचू हर शहर में होता है। जैसे पार्लियामेंट पे स्टैचू है तो दिल्ली के सारे लोग तो पार्लियामेंट जाते हैं। तो जहाँ जहाँ स्टैचू लगी हुई है वहाँ वहाँ इकट्ठे हो जाए, वो डिक्लेयर कर दें कि भाई हर साल जयंती पर इस स्टैचू पर हम खड़े होंगे, स्टैचू पर खड़े हो जाए। जहाँ छोटे कस्बे हैं, मान लो छोटी मोटी कोई स्टैचू तो होगी, अगर नहीं है तो कोई बुद्ध विहार होगा, नहीं तो कोई कबीर भवन होगा, तो कोई Ambedkar भवन होगा, तो वहाँ इकट्ठे हो जाए। एक जगह इकट्ठे होने से जो हरंती है, यानी जो हार चुके हैं हम, वो भी जयंती में बदल जाएगी, जय हो जाएगा, जीत जाएगा। और अलग अलग करने से जो हमारी जयंती थी वो भी हरंती में बदल गई, दिखाई नहीं देता, पर स्थिति बहुत ज्यादा खराब है, क्योंकि जो जयंती में अधिकार थे वो सारे अधिकार जा चुके हैं, वो अधिकार है नहीं। बिना अधिकार के क्या जयंती मनाओगे? बच्चों को खाने को रोटी नहीं मिलेगी कुछ समय बाद, नौकरियाँ नहीं मिलेंगी। वैसे भी हमारे बहुत सारे लोग भूख से परेशान हैं, उनके पास खाने को नहीं है, वो बाबा साहब का नाम भी नहीं जानते, हम पहुँचा भी नहीं पाए। उनके लिए तो हरंती हरंती है, क्या जयंती है उनके लिए। इसलिए सबका इकट्ठा होना बहुत जरूरी है और जयंती उसका बहाना है। बाबा साहब Ambedkar ने कभी अपना जन्मदिन मनाने के लिए नहीं कहा। हम उनका जन्मदिन मनाते हैं क्योंकि हमको इकट्ठा होना होता है। तो अलग-अलग इकट्ठा होना तो इकट्ठा होना नहीं माना जाता। इकट्ठा होना तो तब माना जाता है जब एक शहर में एक जगह सारे लोग हों, तब इकट्ठे हैं। एक टोकरी में अगर सारे आम होंगे तभी तो कहेंगे कि टोकरी में आम इकट्ठे हैं। और उनको आप कहो कि एक आम पाँच मीटर दूर पर रखा है, एक घर के बाहर, एक छप्पड़ के ऊपर, एक छत के ऊपर, एक पानी की टंकी में, और एक ये और एक, और आप ये कहो कि हमारे आम तो इकट्ठे हैं। भाई इकट्ठे कैसे हैं आपके आम? तो आपके आम तो अलग-अलग पड़े हुए हैं, बिखरे पड़े हैं, उनको इकट्ठा होना नहीं बोलते। इसलिए आप अलग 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 जयंती मनाते हैं तो आप अपना ईगो और अहम तो सेटिस्फाई कर सकते हैं, आप किसी को दिखा तो सकते हैं कि मैं जयंती मना रहा हूं, मैंने ऐसा किया वैसा किया, पर पर्पज जो उद्देश्य है वो तो पूरी तरह से डिफीट होता है, हार जाता है। उसका जो उद्देश्य है वो तो खत्म हो जाता है। अगर उद्देश्य खत्म करना है, बाबा साहब के विचारों को खत्म करना है, तो अलग-अलग मनाना चाहिए। और अगर उद्देश्य खत्म नहीं करना है तो फिर एक साथ मनाना चाहिए। और इसीलिए बार-बार कहते हैं कि जयंती हमारा जुड़ने का माध्यम है, जयंती हमारा अलग-अलग बिखरने का माध्यम नहीं है। जयंती के बहाने हमको तेजी से इकट्ठा होना चाहिए। उस समय लोगों में जुनून होता है तो उस जुनून को एकता में बदलना चाहिए। बुद्धिमान जो वर्ग है वो अपना ईगो और अहम छोड़कर लोगों का आह्वान करे कि एक शहर में एक जयंती, एक शहर और एक बाबा साहब। अगर इस फार्मूले पर काम करेंगे, अगर ये सोच के काम करेंगे और एक सोच बन जाएगी तो मायूसी सारी सारी छट जाएगी। और आप ये सिद्ध कर दोगे कि आप बाबा साहब के लायक बच्चे हो और फिर किसी हमारे जैसे आदमी की हिम्मत नहीं पड़ेगी जो आपको कहे कि आप नालायक हो। इसलिए बार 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 कहा जाता है, जुड़ेंगे तो जीतेंगे। जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं। जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं। जो नहीं जुड़े हैं वो पिटे हैं, जिनका संग नहीं है वो हारे हैं और जिनका संग है वो जीते हैं। इसलिए संघे शक्ति, इसलिए संघं शरणं गच्छामि, इसलिए जयंती शरणं संघं गच्छामि। जयंती की शरण में सबको इकट्ठा होना है और होना ही पड़ेगा। इसलिए हर व्यक्ति को जो जहां है वो इसका प्रचार करे, प्रसार करे कि हमको एक शहर में एक बाबा साहब की एक जयंती मनानी है, तभी हमारा कल्याण होगा, वरना हम सारे के सारे बहुत मारे जा चुके हैं और बहुत तेजी से हम मारे जा रहे हैं। हम खत्म हो जाएंगे अगर इस जयंती पर हम सब इकट्ठे नहीं हुए। आगे समय नहीं है, आगे प्रयोग करने के लिए टाइम नहीं है, आठ दिन है। आठ दिन में आप इसका प्रचारित करेंगे तो बहुत कुछ इसमें निकाल सकते हैं। मैसेज जा रहा है, लोगों ने पैसे देने बंद कर दिए हैं, जिनको पैसे नहीं मिल रहे हैं वो फड़फड़ा रहे हैं। ऐसे फड़फड़ाते हैं जैसे शराबी को शराब नहीं मिलती है, सिगरेट पीने वाले को सिगरेट नहीं मिलती है, ठुटके से ढूंढते रहते हैं। वो जो बुझी हुई बीड़ियां हैं उनके, उनकी हालत ऐसी हो रही है कि जो पांच हजार दे देने वाले हैं वो हजार दे जाए, दो हजार दे रहे हैं। यहाँ डॉक्टर रमेश चंद्र जी बता रहे थे, कह रहे थे उनके पास पैसे लेने आया तो उन्होंने कहा कि मैं पैसे अब नहीं दूंगा क्योंकि आप सब लोग इकट्ठे होके आओ। तो बहुत देर बैठा रहा मेरे पास में आके, मैंने पैसा नहीं दिया। मैंने यही कहा कि पहले इकट्ठा होके आओ, परिणाम नहीं आ रहे हैं, हम जो तुम्हें पैसा दे रहे हैं वो पैसा नुकसान ज्यादा कर रहा है, फायदा कम कर रहा है। ये बात धीरे धीरे सबको समझ में आ रही है, इनको इकट्ठा होना पड़ेगा क्योंकि अब आपने उनकी पाइपलाइन जो उनका जो रसद थी वो काट दी है और जब ये कट जाएगी तो संगठन उनके काम के रहेंगे नहीं। संगठन तो एक ही काम करता है बस इकट्ठा करने का, तो वो रहेंगे नहीं तो वो ऑटोमेटिक इकट्ठे होंगे। थोड़ी सी परेशानी आएगी, डटे रहना, बहुत जल्दी हम जुड़ेंगे और बहुत जल्दी जुड़ रहे हैं और बहुत जल्दी हम जीतेंगे। धन्यवाद।
साधु साधु साधु।
साधु साधु साधु।
साधु
साधु साधु साधु।
साधु साधु साधु।
साधु साधु
साधु साधु साधु।
बहुत साधुवाद सर, एकदम सही कहा सर।
बहुत अच्छा सर।
साधु।
साधु साधु। आगे मीटिंग के संचालन के लिए जिनका टाइम है कृपा है।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
तृतीयम्पि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।